Hello Friends, X-Ray Quiz के एक नए वीडियो में आपको स्वाविद है इस वीडियो में मैं सोकुमार सेनी आपके लिए फ्लूरोस्कोपी ट्रोपिक के MCQ का सॉल्यूशन लिखे हैं ताकि आप इन क्विशन की स्टडी करके एमपी व्यापम, राजस्तान में आने वाली रेडियोग्राफ वेकेंसी ताथा अन्या कंप्रेटिव एक्जाम के त्यारी कर सके तो दोस्तों इन क्विशन की पॉंस को मैंने आप तक आसान बनाने के लिए मैंने सारे कुशन नीचे डेस्क्रिप्शन में दे दिये हैं ताथा मैंने इनका टाइम स्टैम भी दे दिये हैं ताकि आप इंडिविजल कुशन में क्लिक करके आप उसी पॉर्शन को देख सकें जो आप चाहते हैं दोस्तों अगर आप भी ये टेस्स देना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे मैंने डेस्क्रिप्शन में दे दिये हैं जिस पर क्लिक करकर आप ये टेस्स जोइन कर सकते हैं तथा अपने रेडियोलोजी के नोलज़ को और ज़्यदा बढ़ा सकते हैं तो चलिए चलते हैं हम टोपी की और आज के जो फ्लॉरोस्कोपी के दस क्यूशन दियेगे हैं उसमें सबसा पहला क्यूशन है और प्रेश है रिलीज करते हैं एक्सपोजर क्या कहा जाता है तो उस स्विच को डेडमें स्विच का जाता है यहां पर आप ऑपसीन डी देख सकते हो गर किसी इमेज इंचेंस फाइयर का जो जो ब्राइटनेस गें है की दिया कें दिए मैंने आपको बताया था कि जो ब्राइटने स्क्राइप से संदोरी मिया वर्थे नहीं सब्सक्राइब तो ब्राइडने समय कितना एसका वन पर्सेंट कि देना तो इसका आंसर हो जाएगा B, जिसमें दिया हुआ है 400 Next question है, image intensifier gain increases with the increasing, तो image intensifier gain है, वो किसको बढ़ाने से बढ़ेगा, देखें, सबसे पहले अगर हम देखें, जो image intensifier का brightness gain होता है brightness gain है यह brightness gain क्या होता है यह flex gain into minification gain का product होता है flex gain into minification gain का product होता है, यह आफिर flex gain क्या होता है, देखें, flex gain अगर हम देखें, flex gain यह होता है, जो आपका, जो output light photon, number of output light photon upon number of input light photon बनते हैं, इनका जो ratio of flux gain का लाता है और minification gain क्या होता है अगर हम minification gain को देखें, तो जो आपने image intensifier देखा था है इस image intensifier में क्या होता है output फोसपर का अलग diameter होता है यह input फोसपर है, और यह output फोसपर है, तो इनका diameter अलग लग होता है तो minification gain क्या होता है, minification gain होता है, input फोसपर का diameter या इसका जो ब्यास है अगर हम इसे d1 बोले और इसे d2 बोले, तो यह क्या हो जाएगा, d1 upon d2 का whole square इसका यह हो जाएगा, अब देखें, option देखें, option of flex gain, brightness gain किसको बढ़ाने से बढ़ेगा अगर flex gain को increase करते हैं, तो यहाँ पर brightness gain बढ़ेगा, वो क्या सही है kvp और ma, kvp और ma का यहाँ पर कोई योगदा नहीं, अगर आप kvp बढ़ाते हो, number of x-ray photon यहाँ पर गिरेंगे तो output photon भी बढ़ जाएंगे, यानि इनका जो ratio है, वो ratio same ही रहेगा इस चीज़ के लिए और दूसरा, output phosphor size, अगर आप output phosphor का diameter या इसकी size बढ़ाते हो, तो minification gain क्या होगा, कम होगा, इससे क्या, brightness gain जो क्या होगा, यह भी कम होगा, इसलिए इसका answer हो जाएगा, flex gain तो जो तीसरा question है, इसका answer होगा, A, flex gain next question देगे, cgm iodide as input phosphor is superior because हो, जो cgm iodide है, उसको image intensifier में, अगर हम input phosphor के रूपे लेंगे, तो वो superior क्यों होता है, देगे, मैंने आप वो cgm iodide क्योता है था, यह एक structured phosphor होता है, यह structure needle safe crystal होता है, और यह highly packing capacity होता है, यह बहुत अच्छी तरह होता है, इनकी length ज्यादा होता है, यह optic fiber की तरह से ब्याव करते हैं, और जैसे यह आपे x-rays गिरती है, इससे जो light photon मनते है, वो light photon, ज्यादा जाते हैं, उनका lateral spread क्या होता है, उनका lateral spread क्या होगा, बहुत ही कम होगा, इस कार्ण से क्या होता है, x-rays गिरेंगी जो light photon होगी, वो more forward direction के अंदर जाएंगे, ज्यादा forward action के अंदर जाएंगे, तो देगे, cgm iodide as input phosphor is superior because of, first option है, the vertical orientation of the crystal, crystal का orientation क्या है, यह एक needles के रूप में है, आप इसको अगर सीधा करोते हैं, वर्टिकल ही हो जाएगा, वर्टिकल इसका orientation होता है, greater packing capacity, इनकी packing capacity भी greater है, यानि एक needles से होते हैं, और एक रूम से पास आके, optic fiber की तरह से यह needles बनाते हैं, एक more favorable effective atomic number cgm का atomic number 55 होता है, और iodine का atomic number 53 होता है, यह relatively high है, इस कार्ण से क्या होगा, x-rays गिरेगी, तो x-rays का photoelectric interaction हो यहाँ पे ज्यादा होगा, ज्यादा x-rays अटेनियेट होगी, और ज्यादा x-rays अटेनियेट होगी, तो क्या होगा, ज्यादा input phosphor पर light photonic create होगी, जिससे image intensifier की efficiency भी बढ़ती है, fourth option इसका all of the above, तो इसका answer हो जाएगा all of the above, जो cgm-oidal crystal है, इसके अंदर यह सभी properties पाई जाती है, fifth question है, the image intensifier tube work on the principle, image intensifier tube होती है, जो image intensifier tube है, मैं आपको इसका diagram बना देता हूँ, यह किस principle पर काम करती है, देखिए, यह इसका input phosphor हो गया, यह output phosphor है, तो जैसे ही इस पर X-rayze गिरती है, यहाँ पर, जो sinclator होता है, वो क्या करता है, वो इस X-rayze को, light photon के अंदर, convert कर देता है, light photon कर देता है, input phosphor गर्रूप में आपको बताया था, यहाँ जो sinclator cgm-oidal जैसे काम में ले रहे हैं, तो यह क्या करता है, इसको light photon के अ तो यह कौन से काम करता है लाइट पर अप्सका यह जाता है तो यह काम में दालते हैं तो यह काम में लिए जाता है फोटो इमिशन बी ओप्शन हो जाएगा इसे में हम लाइट जो रेडियेशन एक्सपोजर अगर टर्मिलेट हो जाए उसके बाद में भी लाइट होती रहती है तो मैंने आपको देदा किसी पदात पर हम अगर एक्सरेज डालते हैं तो इससे लाइट निकलती है इसे हम क्या करते हैं यह जैसे एक्सपोजर हो गया इसका एक्सरेज के द्वारा तो यहां पर लाइट विजिबल लाइट प्रोड्यूस होती है अगर यह विजिबल लाइट टैंस की पावर माइनस आठ सेकंड के after, बाद में अगर release होती है, या लंबे समय बाद तक release होती रहती है, तो इसका answer क्या हो जाएगा? आंस्वर C हो जाएगा फॉस्पोरी सेंस कि एक्सपोजर टर्मिनेट होने के बाद में भी लंबे समय तक लाइट विजीव लाइट प्रोडूस होती रहे तो इस पॉस्पोरी सेंस कहते हैं जिसको हम लूमिनी सेंस के अंदर में श्टेडी करते हैं अगर हम इसको कम से कम कितना रखना होता है तो देखें अगर हम फ्लूरोस्कोपी मसीन काम में लेए इस हम दो तरीके से काम मिलेते हैं या तो यह स्टेशनरी हूँ और या यह मोबाइल हूँ जिसे जिसे सियार तो इनके अंदर जो SSD क्या होगा देगे स्टेशनरी जो फ्लोर्सकोपी मसीन है इसमें हम 38 सेंटिमीटर या 15 इंच जो SSD है इससे कम नहीं होना चाहिए और अगर हम मोबाइल सियार मसीन का में ले रहे हैं इसके अंदर अगर हम देखें इसके अंदर 30 सेंटिमीटर या 12 इंच SSD मिनिमम होनी चाहिए इससे कम नहीं होनी चाहिए इससे ज्यादा होनी चाहिए नेेस्ट्स कुष्ण है दिफ्लोर्सकोपी गुणिट विद ऑटमेटिक ब्राइटनेस कंट्रोल दए एक स्रे एक्सपोजर एडेटेबल टोप तुड नौट एकसीड़ अगर आप फ्लूर्सकोपी मसीन काम में ले रहे हो जिसमें ऑटमेटिक ब्राइटनेस कंट्रोल ABC की फेसिलिटी है तो आपका जो टेबल टॉप पर जो रेडियेशन एक्सपोजर है वो किस मिनिमम कितना होना चाहिए इससे ज़्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए तो फ्लूरोस्कॉपी मसीन अगर आप विद ABC ओटोमेटिक ब्राइटनेस कंट्रोल काम मिले रहे हो और विदाउट ABC ओटोमेटिक ब्राइटनेस कंट्रोल ले रहे हो तो एक्सपोजर क्या होना चाहिए एक्सपोजर शुडबी लेस देन एक्सपोजर क्या होना चाहिए लेस देन होना चाहिए कितना किस से बिद ABC यह तो 10 रोंजन पर मिनट और without ABC उसके लिए 10 रोंजन पर मिनट इससे ज़्यादा रेडियेशन इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए तो इसका option हो जाएगा D 10 रोंजन रोंजन पर मिनट क्योंकि इस fluoroscopy के अंदर क्या है तो फ्लॉरोस्कॉपी मसीन की जो टेबल होती है इस टेबल के अंदर जहां पर हम बकी के अंदर जो केस्ट लगाते हैं उसके ओपर यहां के आगर पर एक जो एक कवर लगाते हैं उस कवर की जो ठीकनेस अगर हम लेड इक्विलेंट में देखे तो वो कितनी हो जाए तो यह 0.25 mm लेड इक्विलेंट कितनी 0.25 mm लेड इक्विलेंट इसकी ठीकनेस होनी चाहिए तो इसका हो जाएगा दी 0.25 mm लेड इक्विलेंट होगा देखे एक क्विशन और है विच अब दे फॉलोविंग कॉमिनेसं विल रिडूस पैसें रेडियसन एक्सपोजर दूरिंग फ्लूरोस्कॉपी मापको सीज़ी बतरा दाता हूं तो फ्लूरोस्कॉपी मसीन है फ्लूरोस्कॉपी को आप दो तरे से काम में ले सकते हो क्या अंतर होते हैं में अपना एक्सपोजर दबाया तो एक साथ ही निकलता रहता है बीच में कोई भी उसमें इंटर्वल नहीं होता तो एक सेकंड के अंदर देखो तो एक सेकंड के अंदर तीस बार कम से कम क्या होगे रहे रिडिएसञ निकलेगा इसके अंदर तीस बार कम से कम रिडिएशन निकलता है 30 लाइंस पर नहीं होना है यह एक सेकंड की टाइम लाइन है यानी 30 fps फ्रेम पर सेकंड के रिकोर्डिंग होती है और इस इतनी रिकोर्डिंग से क्या होगा अगर आपके बोडी के अंदर कोई जो और्गन मूवमेंट है तो वो मूवमेंट आपको शो होती है, फ्लूरिस्टोपी भी इससे हम केंटिनियसमोड फ्लूरिस्कोपी करते है hören अगर आप एक सेकंड की टाइम लाइन के अंदर अगर आप बटन एक सेकंड के लिए प्रेस करते हो तो पूरे एक सेकंड तक ही रेडियेशन एक्पोजर नहीं निकलेगा इस में क्या होगा एक स्रेज जो पल्स की रूप में निकलता है यह पल्स दो से लेके 15 पल्स तक हो सकती है, यह 7 यह 8 पल्स का आपका जो है, आपने इसको मैनुली सेलेक्ट कर सकते हो, इतने पल्स की होनी जाए, 8 पल्स का यह तो 1 सेगने के अंदर क्या होगा, 8 ही पल्स रेडियसन की होगी, 8 पल्स होगी, और किनी भी 2 पल्स के बीच पर रेडियसन गेप होगा। और इसके साथ ही अगर आप पल्स मोड के अंदर मालो आप इसको दो तरीके से काम ले सकते हो हाई डोज रेट एंड लो डोज रेट मतलब आप इसको हाई डोज रेट मतलब आप इसको हाई डोज रेट मतलब आपने पल्स तो कम काम में लिए लेकिन अगर आप इसमें एक्सपोजर बढ़ा दो इसके अंदर में है इसको बढ़ा दो तो हाई डोज रेट के साथ काम मिलो कि कम ये यह यह इसको पंदे का र discussing एक्सवरोम मृते Pixar संब्ग मिछाइव यह सब्सके उसके सब्सक्राइव ईए दृचार हो पफेसेंट का रेडियसन एक्सवरोगा hem वह इंधेया में केसे लिए और इसके साथ लो दो द्रय रखने है क्या है रकना है लो दो डरकना है इसका आंजहरो हो जाएगा रिकए पहले सोट है हायेस्ट पर्स मौड़ एंड हायेस्ट दूसरे हाई हायेस्ट पडस मौडे हाई है आप continuous ऐने माह прилож है फिटीन प सेज ले रहे हूं ए loves सब्सक्राइब है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इसका आंसर डी होगा कि इन्हें में आपको नीचे डेस्क्रिप्शन में दे दिया है जहां पर जाकि आप इन क्यूशन को स्टेडी कर सकते हो